हेलो ब्यूटीफुल सोल, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल इजी लाइफ 111 के ऊपर। आज इस वीडियो में आप जानने वाले हैं कि अगर आपको अचानक से angelnumber222 या angelnumber2222 दिखना स्टार्ट हो गया है, क्या मीनिंग होता है इसका, एंड आपके एंसेस्टर, यूनिवर्स, आपके गार्डियन एंजल्स क्या कहना चाहते हैं आपसे इस नंबर के माध्यम से, सब कुछ जानेंगे। बट उससे पहले आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा ताकि डेली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और सबसे पहले आप हर वीडियो को वॉच कर पाएँ एंड उसका पूरा पूरा बेनिफिट्स ले पाएँ। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं angelnumber222 या 2222 का मीनिंग। ये नंबर आपको दिखना स्टार्ट कैसे होता है? वैसे तो हमें बहुत सारे नंबर्स दिखते रहते हैं, बट हमेशा इसका मीनिंग आपके लिए नहीं होता है, क्योंकि हर रोज़ अलग-अलग नंबर दिख रहे हैं तो उसका मीनिंग अलग होता है कि हो सकता है कि आप अनबैलेंस हैं या इसका मीनिंग ही आपको पता नहीं है कि एंजल नंबर क्या होता है। तो सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी होता है। बट आपको एक ही फ्रिक्वेंसी में एक ही नंबर दिखने लगता है, हर रोज़ दिख रहा है, दिन में 4 से 5 बार दिख रहा है। जैसे आप अपना टेलीविज़न ऑन करते हो वहाँ पे आपको ट्रिपल टू या डबल टू डबल टू दिखता है। आप अपना फ़ोन चला रहे हो, हर वीडियोस में आप लाइक करते हो, वहाँ देखते हो ट्रिपल टू, डबल टू डबल टू, या फिर किसी के गाड़ी के ऊपर आपकी नज़र पड़ती है और उसके गाड़ी का नंबर होता है बिल्कुल इसी फ्रिक्वेंसी में जिसमें बहुत बार 222 रिपीट हुआ है। किसी के पास फ़ोन लगाते हो और उसमें आपको बहुत ज़्यादा टू टू दिखाई दे रहा है, तो समझ लो कि यूनिवर्स की तरफ से आपको मैसेज मिल रहा है और उसे समझने की ज़रूरत है और जो भी इस समय आप कर रहे हैं उसमें सुधार लाने की ज़रूरत है। तो इसका फर्स्ट मीनिंग ये होता है कि इस समय आप जो भी डिसीज़न ले रहे हैं, हो सकता है कि जल्दीबाजी में आप कोई गलत डिसीज़न ले लें, इसलिए थोड़ा सा धैर्य रखिए, थोड़ा सा टाइम दीजिए एंड चीज़ों को अच्छे से देखिए, सोचिए, समझिए, उसके बाद किसी भी तरह का डिसीज़न लीजिए। वो डिसीज़न किसी भी तरह का हो सकता है, जैसे अगर आप मैरिड हैं तो आपके बच्चे के बारे में, आपके मैरिड लाइफ के बारे में, आपकी शादी नहीं हुई है तो आपके स्टडी के बारे में, आपके जॉब के बारे में, करियर के बारे में, या फिर कुछ भी आप प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं, आप जो भी चीज़ें करना चाहते हैं और उसमें बहुत जल्दीबाजी कर रहे हैं, तो आपके लिए मैसेज है कि इतनी जल्दीबाजी ना करें कि बाद में आपको अफसोस होने लगे खुद के फैसले पर।
तो यूनिवर्स जैसा गाइड करते हैं आपको मानना चाहिए और कुछ टाइम के लिए खुद को रोक लेना चाहिए। और अगर आप डिसीज़न ले ही रहे हैं तो कुछ लोगों से एडवाइस ले लीजिए या फिर सोचिए समझिए, आपको खुद समझ आ जाएगा कि आपके लिए सही क्या है। लेकिन ठंडे दिमाग से जो भी करना है वो ठंडे दिमाग से करना है। इसका दूसरा मीनिंग ये होता है कि अगर आपकी वजह से आपके किसी भी रिश्ते में नेगेटिविटी आ रही है, लड़ाई हो रहे हैं, झगड़े हो रहे हैं एंड आपका हर रिलेशनशिप ख़राब हो रहा है, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि कहीं आप गलती तो नहीं कर रहे हैं। किसी को बिना सोचे कुछ भी बोल देना क्या सही है? अगर आपको हर जगह angelnumber222 दिख रहा है या डबल टू डबल टू दिख रहा है तो उसका मतलब यही है कि आपके रिलेशनशिप में अगर नेगेटिविटी आ रही है, सेपरेशन आ रहा है, तो उसका कारण कहीं ना कहीं आप खुद हैं, आपकी एनर्जी है। आप बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो रहे हैं अभी या बहुत ज़्यादा गलत चीज़ों पर ध्यान दे रहे हैं, सोच रहे हैं, तो ऐसा आपको नहीं करना है। अगर किसी ने आपके साथ गलत भी किया है तो ऐसा नहीं है कि वो इंसान हमेशा से ही आपके साथ गलत करता आया है। एक टाइम ऐसा आता है कि चीज़ें चेंज होती हैं तो हमें उसे स्वीकार करना चाहिए, किसी को दोषी नहीं समझना चाहिए, किसी से नफ़रत नहीं करना चाहिए, किसी को कुछ भी गलत नहीं बोलना चाहिए। अगर वो इंसान आपके साथ गलत कर रहा है और आप भी सेम चीज़ें करते हो तो आपका भी कर्मा क्रिएट होने लगता है और उसमें आप में कोई फ़र्क नहीं रह जाता। इसलिए ध्यान दीजिए अपने रिश्तों के ऊपर और संभाल के रखिए रिश्तों को। तीसरा मीनिंग ये होता है कि अगर आप अपने फाइनेंस को कहीं भी यूज़ करने जा रहे हैं, जैसे आप कहीं पैसे जमा करने जा रहे हैं, आप किसी की हेल्प करने जा रहे हैं, उधार देने जा रहे हैं या फिर कहीं भी पैसा लगाने जा रहे हैं, आपको थोड़ा सा सोचना चाहिए कि क्या ये समय आपके लिए सही है। आप कहीं पैसे लगाओ, हो सकता है कि आपके पैसे डूब जाएं। अगर आपको angelnumber222 दिख रहा है तो यूनिवर्स का साफ-साफ यही मैसेज है कि वो आपको हर मुसीबत से बचाना चाहते हैं। इसलिए इस समय आप स्पिरिचुअलिटी पे ध्यान दीजिए एंड खुद को काम रखिए, मेडिटेशन कीजिए, आपकी सारी समस्याएं खुद ब खुद ठीक होने लगेंगी और आप और आपकी लाइफ की सारी चीज़ें बैलेंस में आने लगेंगी। सो आई होप कि ये वीडियो आप सभी को पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो अपने करीबी लोगों के पास शेयर ज़रूर कीजिए। सही जानकारी सबके लिए इम्पॉर्टेंट है, तो शेयर करना बिल्कुल भूलिएगा मत। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी खुद का ध्यान रखिए, पॉजिटिव रहिए, चिड़ियों को दाना और पानी देते रहिए। दाना नहीं दे सकते रोटी दे दीजिए, कर्मा क्लियर होता है इससे। एंड अगर आपको किसी भी तरह की वीडियोस चाहिए, किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो चाहिए, तो आप डेफिनेटली कमेंट कर सकते हैं, या फिर मेरी इंस्टा आईडी है स्काई विंग्स ट्रिपल टू, वहाँ जाके फॉलो कीजिए और अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम को आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। एंड आप जिस टॉपिक पे चाहें वीडियो के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तो God bless you guys. Radhe Radhe.